अथ श्रीदुर्गासप्तशती षष्ठोऽध्यायः धूम्रलोचन-वध ध्यानम। ओम नागाधीश्वसविष्ट्रा फनिफनतंसोरुरत्नावली भास्वदेहलता दिवाकर निभा नेत्रत्रयोद्भासितां मालाकुंभकपालनीरजकरा चंद्रार्धचूडा परा सर्वज्ञ ईश्वर भैरवांकनिल्या पद्मावती चिंत्ये। मैं सर्वज्ञ ईश्वर भैरव के अंक में निवास करने वाली परमोत्कृष्ट पद्मावती देवी का चिंतन करता हूँ। वे नागराज के आसन पर बैठी हैं। नागों के फनों में सुशोभित होने वाली मणियों की विशाल माला से उनकी देहलता उद्भासित हो रही है। सूर्य के समान उनका तेज है। तीन नेत्र उनकी शोभा बढ़ा रहे हैं। वे हाथों में माला, कुंभ, कपाल और कमल लिए हुए हैं तथा उनके मस्तक में अर्धचंद्र का मुकुट सुशोभित है। ओम ऋषिरुवाच एक इत्याकर्ण्य वचो देव्याः स दूतोमस्फुरितः समाचिष्ट समागम्य दैत्यराजाय विस्त्रात। दो ऋषि कहते हैं, एक देवी का ये कथन सुनकर दूत को बड़ा अमर्ष हुआ और उसने दैत्यराज के पास जाकर सब समाचार विस्तार पूर्वक कह सुनाया। दो तस्य दूतस्य तद्वाक्यमाकर्ण्यासुराट ततः सक्रोधः प्राह दैत्यानामधिप धूम्रलोचनम। तीन दूत के उस वचन को सुनकर दैत्यराज कुपित हो उठा और दैत्य सेनापति धूम्रलोचन से बोला। तीन हे धूम्रलोचनाशु त्वं स्वसैन्य परिवारितः तामानय बलाद दुष्टा केशाकर्षण वेवलाम। चार धूम्रलोचन, तुम शीघ्र अपनी सेना साथ लेकर जाओ और उस दुष्टा के केश पकड़कर घसीटते हुए उसे बलपूर्वक यहाँ ले आओ। चार तत्परित्राणदः कश्चिन् यदि वोत्तिष्ठते परः स हन्तव्योम्रो वापि यक्षो गंधर्व एव वा। पांच उसकी रक्षा करने के लिए यदि कोई दूसरा खड़ा हो तो वह देवता, यक्ष अथवा गंधर्व ही क्यों न हो, उसे अवश्य मार डालना। पांच ऋषिरुवाच छह तेनाज्ञप्तस्ततः शीघ्रं स दैत्यो धूम्रलोचनः वृतः षष्ट्या सहस्राणामसुराणा द्रुत ययो। सात ऋषि कहते हैं, छह शुंभ के इस प्रकार आज्ञा देने पर वह धूम्रलोचन दैत्य साठ हजार असुरों की सेना को साथ लेकर वहां से तुरंत चल दिया। सात स वातान ततो देवी तुहनाचल संस्थिताम जगादोचे प्रयाहीति मूल शुभ निशुंभयो। आठ न चेप्रीत्याद्य भवति मद्भर्तार्मुपैष्यति ततो बलान्याम्येष केशाकर्षणवेवलाम। नौ वहां पहुंचकर उसने हिमालय पर रहने वाली देवी को देखा और ललकार कर कहा, अरे तू शुंभ निशुंभ के पास चल, यदि इस समय प्रसन्नतापूर्वक मेरे स्वामी के समीप नहीं चलेगी तो मैं बलपूर्वक झोंटा पकड़कर घसीटते हुए तुझे ले चलूंगा। आठ नौ देव्योवाच दस दैत्येश्वरेन प्रहितो बलवान।
बलसंवृतः बलानसि मामेव ततः कि ते करोम्यहम। ग्यारह देवी बोली, दस तुम्हें दैत्यों के राजा ने भेजा है, तुम स्वयं भी बलवान हो और तुम्हारे साथ विशाल सेना भी है। ऐसी दशा में यदि मुझे बलपूर्वक ले चलोगे तो मैं तुम्हारा क्या कर सकती हूँ। ग्यारह ऋषिरुवाच बारह इत्युक्तः सोऽभ्यधावत्तामसुरो धूम्रलोचनः हुंकारेणैव तं भस्म सा चकाराम्बिका ततः। तेरह ऋषि कहते हैं, बारह देवी के यों कहने पर असुर धूम्रलोचन उनकी ओर दौड़ा, तब अंबिका ने हूँ शब्द के उच्चारण मात्र से उसे भस्म कर दिया। तेरह अथ क्रुधम महासैन्यमसुराणा तथाम्बिका ववर्ष सायकैस्तीक्ष्णस्था शक्तिपरशुधा। चौदह फिर तो क्रोध में भरी हुई दैत्यों की विशाल सेना और अंबिका ने एक दूसरे पर तीखे सायकों, शक्तियों तथा फरसों की वर्षा आरंभ की। चौदह ततो धुत्सटः कोपात् कृत्वा नादः सुभैरवं पपाता सुरसेना सिंहो देव्याः स्ववाहनः। पंद्रह इतने में ही देवी का वाहन सिंह क्रोध में भरकर भयंकर गर्जना करके गर्दन के बालों को हिलाता हुआ असुरों की सेना में कूद पड़ा। पंद्रह कांश्चिरत कर्प्रारेण दैत्यानास्येन चाप्रा आक्रम्य चद्रिना स जघान महासुरा। सोलह उसने कुछ दैत्यों को पंजों की मार से, कितनों को अपने जबड़ों से और कितने ही महादैत्यों को पटक कर ओठ की दाढ़ों से घायल करके मार डाला। सोलह केशाचित्पात्यामास नखया कोष्ठानी केसरी तथा तलप्रहारेण शिरासी कृत्वान पृथक। सत्रह उस सिंह ने अपने नखों से कितनों के पेट फाड़ डाले और थप्पड़ मारकर कितनों के सिर धड़ से अलग कर दिए। सत्रह विच्छिन्न बाहुशिरसः कृतस्तेन तथा परपौच रुधिरन कोष्ठाग्नेशां धुकेसर। अठारह कितनों की भुजाएं और मस्तक काट डाले तथा अपनी गर्दन के बाल हिलाते हुए उसने दूसरे दैत्यों के पेट फाड़कर उनका रक्त चूस लिया। अठारह क्षणेन तद्बलं सर्वं क्षयं नीत महात्मना तेन केसरिना देव्या वाहनेनातिकोपिना। उन्नीस अत्यंत क्रोध में भरे हुए देवी के वाहन उस महाबली सिंह ने क्षण भर में ही असुरों की सारी सेना का संहार कर डाला। उन्नीस श्रुत्वा तमसुर देव्या निहत धूम्रलोचनम बल चक्षयतम कृत्स्नम देवी केसरिना ततः बीस चुकोप दैत्याधिपतेः शुभः प्रस्फुर्ताधाः आज्ञापयामास च तौ चंडमुंडो महासुरो। इक्कीस शुंभ ने जब सुना कि देवी ने धूम्रलोचन असुर को मार डाला तथा उसके सिंह ने सारी सेना का सफाया कर डाला, तब उस दैत्यराज को बड़ा क्रोध हुआ, उसका ओठ कांपने लगा। उसने चंड और मुंड नामक दो महादैत्यों को आज्ञा दी। बीस इक्कीस हे चंड हे मुंड, बलैर्बहुभ्यः परिवारिता तत्र गच्छत गत्वा च सा समानीयता लघु बाईस केशेष्वाकृष्य बद्ध्वा वा यदि वह।
संशयो युधि तदाशेषायुधः सर्वैरसुरैर्विनिहन्यताम। तेईस। हे चंड और हे मुंड, तुम लोग बहुत बड़ी सेना लेकर वहां जाओ, उस देवी के झोंटे पकड़कर अथवा उसे बांधकर शीघ्र यहाँ ले आओ। यदि इस प्रकार उसको लाने में संदेह हो तो युद्ध में सब प्रकार के अस्त्र शस्त्रों तथा समस्त आसुरी सेना का प्रयोग करके उसकी हत्या कर डालना। बाईस तेईस तस्या हतायां दुष्टायां सिंहे च विनिपातिते शीघ्रमागम्यता बद्ध्वा गृहीत्वा तामथाम्बिकाम। ओम चौबीस। उस दुष्टा की हत्या होने तथा सिंह के भी मारे जाने पर उस अंबिका को बांधकर साथ ले शीघ्र ही लौट आना। चौबीस इति श्रीमार्कंडेय पुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवी महात्म्ये शुंभ निशुंभ सेनानी धूम्रलोचन वधो नाम षष्ठोऽध्यायः। छह उवाच चार श्लोका बीस एवं चौबीस एवमादितः चार सौ बारह। इस प्रकार श्रीमार्कंडेय पुराण में सावर्णिक मन्वंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में धूम्रलोचन वध नामक छठा अध्याय पूरा हुआ। छह।